जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि बीपीएससी की तरफ से BPSC TRE 2 में शामिल जितने भी डीएलएड कैंडिडेट हैं, चाहे आप रेगुलर डीएलएड कैंडिडेट हो या फिर NIOS DElEd कैंडिडेट हो, आप सभी लोगों के डीएलएड का डिटेल जो है आपके बीपीएससी की तरफ से आपके अपने पोर्टल के माध्यम से जो है आपका मांगा गया है। और ये बीपीएससी की तरफ से मांग सुप्रीम कोर्ट के जो आपका आदेश है उसके अनुपालन में ध्यान में रखते हुए जो है यहाँ पर मांगा गया है। जो कि यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं सिर्फ NIOS DElEd कैंडिडेट को लेकर कि जो आप लोगों का यहाँ पर डाउट है कि 24 मंथ या फिर 18 मंथ यहाँ पर जो है क्या हम इसमें जो है वो सबमिट करें। बाकी इसके अलावा कि क्या यहाँ पर BPSC TRE 2 से NIOS DElEd जो है आपका बाहर हो गया और क्या आप यहाँ पर, आप यहाँ पर मंथ में 24 मंथ NIOS DElEd करके डाल देते हैं तो क्या आपका यहाँ पर NIOS DElEd जो है आपका मान्य हो जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को लेकर इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं। बाकी आप भी यदि BPSC TRE 2 में शामिल हुए हैं और आप यहाँ पर NIOS DElEd कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर अंत तक जो है बिल्कुल आप यहाँ पर जुड़े जो है वो रहेगा। जो कुछ भी आपका डाउट होगा पूरा कोशिश रहेगा कि इस वीडियो के माध्यम से आपका क्लियर जो है हो जाए। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे आपको दो जो है वो सिलेक्ट करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहले वाले में है आपका रेगुलर डीएलएड और दूसरे वाले में है आपका NIOS DElEd. तो आप यहाँ पर NIOS DElEd कैंडिडेट हैं तो इसको आप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जो आपका यहाँ पर बोर्ड और यूनिवर्सिटी बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी नेम दिया गया है तो नॉर्मल सी बात है जो आपका NIOS DElEd है वो आपका ओडीएल मोड में है, तो कोई आपका उस तरीके का यूनिवर्सिटी जो है आपका नहीं है। तो इसलिए आप यहाँ पर बोर्ड में जो आपका NIOS नोएडा इस तरीके से इतना जो है आप इसमें जो है फिलअप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपकी इच्छा है कि NIOS का आप यहाँ पर फुल फॉर्म लिखें, फिर उसके बाद आप यहाँ पर नोएडा लिखें तो भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। दोनों में से कोई आप यहाँ पर जो है वो लिख सकते हैं। फिर उसके बाद जो आपका मेन है कि आप यहाँ पर 24 मंथ जो है आप यहाँ पर सेलेक्ट करें या फिर 18 मंथ यहाँ पर जो है आपको सेलेक्ट जो है वो करना है। तो अब यहाँ पर आप आइएगा आपका जो NIOS DElEd का रिजल्ट है उसको लेकर। जैसे आप यहाँ पर रिजल्ट में देखेंगे जहाँ पर आपका दिया गया है 2017 से 19, इसका मतलब यहाँ पर यह है कि ये आपका दो साल का हुआ। दो साल का मतलब यहाँ पर यह है कि चौबीस मंथ यहाँ पर जो है आपके इसके हिसाब से हुआ। फिर उसी तरीके से आप यहाँ पर रिजल्ट को लेकर देखेंगे तो इसमें आप यहाँ पर देखेंगे जहाँ पर आपका फर्स्ट ईयर का टोटल आपका कितना पेपर है और कितने में से कितने मार्क्स वगैरह मिले ये आपका दिया गया है। उसी तरीके से यहाँ पर जो है आपका सेकेंड ईयर यानी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर, इसका मतलब है कि इसके हिसाब से भी आप यहाँ पर देखेंगे तो दो साल यानी कि चौबीस मंथ आपका हो गया। फिर उसी तरीके से आप अपने रिजल्ट में सबसे यहाँ पर नीचे आएंगे जिसमें आपके टोटल मार्क्स को लेकर आपका दिया गया है। तो मार्क्स में भी आप यहाँ पर देखेंगे जिसमें आपका बोला गया कि प्रथम वर्ष यानी फर्स्ट ईयर जो कि आपका टोटल सात सौ मार्क्स थे, सात सौ में से आपका यहाँ पर टोटल मतलब जितना जो है आपके मार्क्स मतलब कुल यहाँ पर आपका 700 मार्क्स था प्रथम ईयर का और इस इतने में से आपका जितना जो है मार्क्स आया हो। फिर उसी तरीके से बगल में आपका सेकेंड ईयर यानी द्वितीय वर्ष 700 में से आपका यहाँ पर टोटल जितना मार्क्स आया हो, दोनों मार्क्स को जोड़कर यहाँ पर जो आपका फाइनल जो आपका रिजल्ट है वो यहाँ पर आपका NIOS DElEd का जो है आपका बना है। तो जो आपका रिजल्ट है उसके बेस पर आप यहाँ पर देखेंगे तो जो आपका NIOS DElEd है वो आपका दो साल यानी चौबीस मंथ का जो है आपका हो गया। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो आपका बीपीएससी की तरफ से आपका डाटा डीएलएड का मांगा जा रहा है, NIOS DElEd का आपका डाटा मांगा जा रहा है और उस नोटिस में आपका बोला गया कि सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है उसके अनुपालन के मतलब उसके अनुपालन में यहाँ पर जो है आप लोग का डीएलएड का डिटेल मांगा गया है। इसका मतलब यह है कि जो आपका उत्तराखंड के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आपका निर्णय है कि चूंकि NIOS DElEd अठारह महीने का है, इसलिए NIOS DElEd जो आपकी फ्रेश वैकेंसी है, चाहे आपकी प्राइमरी की हो या फिर जूनियर की हो, वो उसके लिए जो है वैलिड नहीं है। तो इसलिए आप यहाँ पर देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट का आदेश मतलब जो भी ऑर्डर हो और बीपीएससी की तरफ से उसी ऑर्डर को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आपका डाटा मांगा जा रहा है। तो इसलिए आप यहाँ पर चौबीस मंथ आपको यहाँ पर जो है वो नहीं लिखना है, बल्कि यहाँ पर आपको अठारह मंथ जो है वो लिखना है। बाकी यदि आपका इच्छा है कि नहीं हम यहाँ पर चौबीस मंथ ही यहाँ पर लिखेंगे तो आप यहाँ पर चौबीस मंथ जो है वो लिख सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि आपको यहाँ पर अठारह मंथ जो है वो यहाँ पर आपको लिखना है, क्योंकि जो कुछ भी आपका यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से डाटा मांगा जा रहा है वो आपका सुप्रीम कोर्ट का जो आपका आदेश है उसी आदेश के बेस पर जो है बीपीएससी की तरफ से आपका डाटा मांगा जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट का जो आपका आदेश है वो आपका अठारह महीने को लेकर है। तो आपके रिजल्ट में कुछ भी है, जो कुछ भी है उसे आप यहाँ पर इग्नोर करिएगा और यहाँ पर जो आपका अठारह मंथ है उसको आप यहाँ, यहाँ पर जो है आपको फिलअप करना है। फिर उसके बाद पासिंग मार्क्स, तो देखिए B P S, N R D L Ed का जो आपका एग्जाम हुआ था, यदि मान लीजिए कोई आपका एग्जाम बैक लगा हो या फिर आपने एग्जाम छोड़ दिया और जो आपका फाइनल कंप्लीट एग्जाम हुआ था उसके बाद यदि मान ली-, मान लीजिए आपका कोई एग्जाम वगैरह हुआ है तो हो सकता है कि जो आपका पासिंग डेट होगा उसमें आपका कुछ चेंज होगा, लेकिन आप सही तरीके से सही समय पर यदि NIOS DElEd का पूरा कंप्लीट एग्जाम आप क्लियर किए होंगे तो जो आपका रिजल्ट होगा उस पर आपका जो डेट है वो आपका बाईस पाँच दो हज़ार उन्नीस जो है आपका लिखा होगा। तो यहाँ पर आप बाईस पाँच दो हज़ार उन्नीस जो है आप यहाँ पर लिख सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आपका जो डीएलएड का डिटेल है उसे आप यहाँ पर सबमिट जो है कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप ये मत सोचिएगा कि हम यहाँ पर अठारह मंथ लिखेंगे तो हम, हम बाहर हो जाएंगे, जो लोग यहाँ पर चौबीस मंथ लिखेंगे तो वो लोग यहाँ पर अंदर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर ये जो आपका दिया गया है ये बस एक तरीके से आपका फॉर्मेलिटी को कंप्लीट करने के लिए बोला गया है। जो आपका मेन है यहीं से आपका क्लियर हो जाएगा कि आप यहाँ पर NIOS DElEd candidate हैं या फिर आप यहाँ पर रेगुलर, रेगुलर डीएलएड जो है कैंडिडेट हैं। आप यहाँ पर इस ऑप्शन में चौबीस मंथ डालिए या फिर आप यहाँ पर पच्चीस मंथ डालिए या फिर तीस मंथ डालिए, उससे यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। जो आपका मेन है वो आपका यहीं पर जो आपका ऊपर स्टार्टिंग में ऑप्शन आपका दिया गया जिस पे आप क्लिक करेंगे यही आपका जो है मेन है। एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि यदि मान लीजिए आप यहाँ पर किसी को देख कर या फिर आपने चौबीस मंथ डालकर या फिर जो कुछ भी आपने डाटा सबमिट कर दिया तो फिर उसके बाद आपको यहाँ पर अपडेट करने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपका साफ साफ आपका नोट करके यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि बस आपको एक बार जो है अपडेट करने का मौका जो है मिलेगा। तो इसलिए जो कुछ भी आप यहाँ पर डिटेल जो है वो सबमिट करेगा, आप यहाँ पर सोच समझ कर जो है आप अपना डिटेल जो है वो सबमिट करेगा। अब यहाँ पर बात कर लें कि जो आपका यहाँ पर मेन डाउट है कि क्या NIOS DElEd जो है आपका BPSC TRE 2, देखिए इसके पहले ये कुछ लोग ऐसे भी हैं कि ध्यान रखिएगा कि जैसे जो BPSC TRE फर्स्ट में सेलेक्ट हो या फिर छठी चढ़ मतलब BPSC TRE फर्स्ट में सेलेक्ट हैं तो आप लोग का मतलब डाउट है कि क्या हम लोग को भी अपना यहाँ पर डिटेल जो है वो सबमिट करना है। तो देखिए आप लोगों से यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। जो आपका नोटिस है उस नोटिस में आपका विज्ञापन संख्या सत्ताईस बटा दो हज़ार आपका साफ साफ लिखा गया है सत्ताईस बटा दो हज़ार तेईस का मतलब यह है कि ये आपका जो BPSC TRE 2 है उसको ले, उसको लेकर आपका बोला जा रहा है और इसमें आपका सिक्स टू एट के लिए भी बोला जा रहा है। तो आप इतना भी समझ सकते हैं कि BPSC TRE फर्स्ट में सिक्स टू एट की वैकेंसी ही जो है आपकी नहीं आई थी। और यहाँ पर दूसरी बात यह है कि मान लीजिए आप लोग सबमिट भी करेंगे तो कहाँ से आप सबमिट करेंगे, कि आपका अपना टीआरई फर्स्ट वाला जो आपका, जो आपका डैशबोर्ड होगा क्या वहाँ से आप अपना सबमिट करेंगे। तो इसलिए जो छठे चरण में हो या फिर टीआरई फर्स्ट में है, आप लोगों से यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। चाहे आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट में भी आप लोगों का नाम है, मतलब N R C D El Ed candidate है, तो उससे यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। बस यहाँ पर BPSC TRE 2 में जितने भी N R C D El Ed candidate हैं, बस आप लोगों को लेकर यहाँ पर जो है आपके डीएलएड का जो डिटेल है या फिर डाटा है उसका यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से मांग जो है किया गया है। और एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि जो लोग यहाँ पर पेपर दिए हैं सिर्फ वही लोग आप यहाँ पर सबमिट करिएगा। ऐसा नहीं है कि जो लोग एग्जाम ही नहीं दिए हैं और आप लोग भी यहाँ पर सबमिट करें। आप सबमिट कर सकते हैं, लेकिन उससे यहाँ पर कोई बेनिफिट थोड़ा ही है। ऐसा थोड़ा ही कि आप यहाँ पर N R D या फिर रेगुलर डीएलएड कर देंगे और एग्जाम आप नहीं दिए हैं तो, तो भी आपको मेरिट में जो है वो शामिल कर लिया जाएगा। ऐसा तो, ऐसा तो आपका है नहीं। और बाकी जो यहाँ पर आप लोगों का मेन डाउट है कि क्या N R D El Ed B P S C T R E two से बाहर हो गया, तो देखिए बीपीएससी की तरफ से आपका बाहर करने को लेकर या फिर अंदर करने को लेकर, चाहे बीपीएससी हो या फिर शिक्षा विभाग हो, उनके माध्यम से कुछ भी आपका यहाँ पर जो है आपका नहीं दिया गया है। तो इसलिए यदि आप अपने से सोच रहे हैं कि N R D El Ed बाहर हो गया, हम यहाँ पर डाटा अब नहीं सबमिट करेंगे, बहुत दिक्कत हो गया, मतलब जो कुछ भी आप अपने ऊपर टेंशन वगैरह लेना चाहते हैं तो नॉर्मल सी बात है आप ले सकते हैं, उसके लिए आप बिल्कुल जो है वो स्वतंत्र हैं। लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर बस आपका डिटेल जो है मांगा गया है और बीपीएससी की तरफ से एक तरीके से देखेंगे तो आपका क्लियर वगैरह जो है आपका किया जा रहा है कि कितने यहाँ पर जो डीएलएड कैंडिडेट हैं वो रेगुलर डीएलएड कैंडिडेट हैं और कितने यहाँ पर एनआरसी डीएलएड कैंडिडेट हैं। बस उनके तरफ से इतना आपका मांगा जा रहा है। ऐसा नहीं है कि आपको रिजल्ट से बाहर या फिर BPSC TRE 2 से एनआर डीएलएड कैंडिडेट को यहाँ पर बाहर जो है आपका किया जा रहा है। तो इसलिए इस ये, ये जो कुछ भी आपका अफवाह वगैरह या फिर जो कुछ भी आपका मिथ चल रहा है कि एनआर डीएलएड आपका बाहर हो गया, तो उन सभी चीज़ को आप इग्नोर करिएगा और इग्नोर करने के साथ आप अपना डिटेल जो है वो सबमिट कर दीजिएगा। इसमें कोई आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो रहे हैं, बस आप अपने मोबाइल से भी आप अपना पोर्टल लॉगिन करने के बाद आप अपना डिटेल जो है वो सबमिट कर सकते हैं। तो इसलिए इन सभी चीज़ों को आप इग्नोर करिएगा। कोई आपका बाहर करने को लेकर या फिर अंदर करने को लेकर आपका यहाँ पर मतलब नहीं बोला गया है कि आप लोग मान्य नहीं होंगे, मतलब मान्य होंगे या फिर मान्य नहीं होंगे। और जो लोगों का यहाँ पर डाउट है कि हम यहाँ पर N R D L Ed option को सेलेक्ट करते हुए चौबीस मंथ यहाँ पर हम सेलेक्ट मतलब फिलअप कर देंगे, अठारह मंथ नहीं डालेंगे, चौबीस मंथ हम वहाँ पर जो है वो अपने से यहाँ पर टाइप करके लिख देंगे तो हमारा N R D L Ed मान्य हो जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो यदि N R D El Ed मान्य होगा तो सभी डीएलएड का मतलब सभी N R D El Ed candidate का मान्य होगा। जिस तरीके से अभी तक N R D El Ed B P S C T R E two में मान्य है, किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं है। बाकी अब भविष्य में क्या हो सकता है वो तो कोई यहाँ पर नहीं बता सकता है, लेकिन वर्तमान की बात करेंगे तो B P S C T R E two में N R D El Ed candidate को लेकर किसी भी तरीके का आपका दिक्कत जो है वो नहीं है। बाकी यहाँ पर एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो यहाँ पर मान लिए कि एन आर डी एल एड चूँकि जो है आपका B P S C T R E two से बाहर जो है आपका हो गया, इस तरीके से आपका डाटा मांगा जा रहा था और वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि क्योंकि इसमें आपका कोई जो आपका डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो आपका अपलोड करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो बहुत सारे कैंडिडेट मतलब ये भी मतलब इस तरीके से भी बहुत सारे लोग होते हैं कि वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि भले ही N R D candidate हैं, लेकिन जो आपका रेगुलर डीएलएड कैंडिडेट का डाटा है उस पर क्लिक करते हुए आप कुछ भी एक्स वाई जेड अपना डिटेल सबमिट करते हुए फिर जो आपका पासिंग डेट वगैरह है वो आप यहाँ पर सबमिट करते हुए आप कंप्लीट जो है वो सबमिट कर देंगे। तो देखिए यदि आप इस तरीके से करते हैं तो नॉर्मल सी बात है आप यहाँ पर रेगुलर डीएलएड की लिस्ट में जो है आप यहाँ पर काउंट तो हो जाएंगे, लेकिन और रिजल्ट भी जो है आपका यदि मान लीजिए आप मेरिट में आते हैं तो आपका रिजल्ट भी जो है आपका बन जाएगा, लेकिन जो आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन या फिर काउंसलिंग होगा तो उस टाइम पे तो आप रेगुलर डीएलएड का जो डॉक्यूमेंट्स होगा उसे तो आप दिखा नहीं पाएंगे। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि ये सभी चीज़ आप यहाँ पर गलत मत करिएगा। जो कुछ भी आप यहाँ पर डिटेल सबमिट करने जा रहे हैं, आप N R C D candidate हैं तो एन आर डी को ही जो है आप यहाँ पर सेलेक्ट करिएगा। ऐसा आपको बिल्कुल अपने मन में जो है वो नहीं रखना है कि हम N R D candidate हैं लेकिन रेगुलर डीएलएड कैंडिडेट वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट कर देंगे तो हमारा रिजल्ट बन जाएगा और हम नौकरी में जो है वो शामिल हो जाएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, आप आगे जाने के बाद बाहर हो जाएंगे। अभी मान लीजिए आप सेलेक्ट कर दे रहे हैं और मेरिट में आ जाते हैं तो आपका रिजल्ट आ जाएगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन को लेकर भी आपको इन्वाइट जो है आपका कर दिया जाएगा, लेकिन नॉर्मल सी बात है आप यहाँ पर नौकरी जो है वो नहीं कर पाएंगे। और इसमें सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि इस तरीके से आप गलत डाटा सबमिट करते हैं तो बीपीएससी आपको एक ही मतलब करेगी, वो आपको यहाँ पर डिबार जो है वो करेगी और डिबार पाँच साल के लिए जो है करेगी। मतलब बीपीएससी के माध्यम से जितने भी आपके आगामी एग्जाम होंगे, चाहे आपका पीसीएस का एग्जाम हो या फिर सीडीपीओ का एग्जाम हो, अब बिहार में टीचर का भी एग्जाम बीपीएससी के माध्यम से होता है, तो पाँच साल तक आप एग्जाम में जो है वो बैठ नहीं पाएंगे। तो इसलिए इस बात को ध्यान रखना है, आप डीएलएड रेगुलर से हैं तो रेगुलर डीएलएड ऑप्शन को सेलेक्ट करेगा, एन आर डीएलएड कैंडिडेट हैं तो एन आर डीएलएड को ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट करते हुए आप यहाँ पर जो डीएलएड का डिटेल है आप यहाँ पर सबमिट जो है वो कर दीजिएगा। तो यही अपडेट है। बाकी इसके अलावा भी आपका कोई डाउट वगैरह है, शायद आपका कोई डाउट उस तरीके का नहीं होगा, ए, मतलब इतना कंप्लीट इसके बारे में डिस्कस करने के बाद। बाकी आपका डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में अपना डाउट जो है वो शेयर कर सकते हैं। कोई यदि कैंडिडेट उस डाउट का रिप्लाई जानता है तो पूरा कोशिश करेगा कि एक दूसरे का हेल्प जो है वो रिप्लाई के माध्यम से यहाँ पर जो है वो दे सकें। तो यही अपडेट है। बाकी अब देखिए, और जो आपकी मार्केट है उसमें अलग अलग तरीके से जो है आपके मिथ चल रहे हैं। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका मतलब मानना है कि एन आर डी बाहर हो जाएगा तो जो आपके सिक्स टू एट का कट ऑफ है वो आपका काफ़ी ज़्यादा नीचे जो है वो आपका चला जाएगा। बाकी अब अलग अलग तरीके से है, जो D L regular D El Ed candidate हैं उनका मानना है कि अब यहाँ पर एन आर डी एल का रास्ता आपका क्लियर हो गया, मतलब एन आर डी एल बाहर हो गया। बाकी जो बी एड कैंडिडेट हैं उनका भी मानना है कि जो एन आर डी एल है वो बाहर हो गया। बाकी N R N I O S से आप डी एल एड कैंडिडेट हैं तो आप अभी भी अपना धैर्य जो है बनाए रहेगा। N R D El Ed Bihar Bihar शिक्षक भर्ती को लेकर बीपीएससी की तरफ से, बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से कोई ऑफिशियल उस तरीके का आदेश नहीं आया है कि एन आर डी एल को होल्ड पे रखा जाए या फिर एन आर डी एल को जो है आपका बाहर किया जाए। तो इसलिए इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप अपना डाटा जो है वो यहाँ पर सबमिट जो है वो कर दीजिएगा। तो अभी के लिए अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा वो हम यहाँ पर इस platform right to education Sonbhadra पे शेयर जो है कर देंगे। अभी तक आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो है वो जरूर कर लीजिएगा। जो कोई भी सूचना या फिर जो कुछ भी नोटिस वगैरह हो आपको सबसे पहले जो है वो पहुँच जाए। बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.